हेलो गाइस आज मैं बनाऊंगी यह धेकिया या निंगरो यह सब का लेंग्वेज मेला गला किसका नाम है तो हम लोग इसे निंगरो या धेकिया बोलते हैं और यह ओती हेल्दी सबजी है क्योंकि इसमें कोई मेडिशन लगा के उगाता नहीं है यह अपना से जंगल में होता है देखिए और खाने में भी टेस्टी है यह इसका भाजी फ्राइ अच्छा लगता है खाके तो इसी को मैं बनाऊंगी आज आज मैं यही खाऊंगी तो इसको मैं साफ कर लेती हूँ देखिए इस तरीका से साफ किया है जो इसका हर्ट पार्ट है उसे मैंने छोड़ दिया है जो नरम है उसे मैंने काट ली हूँ देखिए अच्छे से साफ कर लिया है तो इसी को मैं बनाऊंगी साथ में एक आलू भी डालूंगी तो आप लोग पूरे वीडियो देखिएगा कैसे बनाती हूँ सभी को आता है ये बनाने के लिए बडन में अपना तरीका से बनाऊंगी सिंपल तरीका से इसमें बिना मसाले से ये बनता है अच्छा लगता है तो आप लोग वीडियो पूरे देखिएगा देखिए ये बनाने के लिए देखिए बनाने के लिए मैंने ओ writes में तो चंमाज डाली हूँ भरके तो अभी मैंने डाल दिया लहसुन थोरी कुटी हुई छे साथ कलिया ये है पाच फुरन ये है हरी मिर्च माच्छे और ये है प्याज दो प्याज डाली हूँ थोरी प्याज ज़्याज अच्छा लगता है इसमें और बाकी मस्तला इसमें जाएगी नहीं नमक स्वाद अनुसार और इसमें जाएगी हल्दी बाकी कुछ मसाला में जाएगी बिना मसाला में ये बनता है बहुती बढ़िया बनता है और हेल्दी है ये जिस्टी कि इसमें कोई मेंडिशन नहीं होता है ये जंगल में उखता है ठरी हल्दी पाउडर डाल रही हूं और प्यास को मैं आच्छे से भून लेती हूं पहले प्यास का कालर चेंज होने तक भूनेंगी देखियो प्यास भून चुका है हल्का प्यास अंगल चुका है बून के अब मैं इसमें इस साख को डालूंगी और आप लोग इसे क्या नाम से बोलते हो इसे हम लोग भेकिया या निंगुरो बोलते है तो आप लोग भी बताईए का कोमेंट ने क्या बोलते हो हुस्त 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 प्रमाज मैं इसे ढख के पखाऊंगी दिखे गाईस कितना बढ़िया से गल शुका है और खाने में भी बहुत इसा दिश्ट है यह बन के रेडी है मैंने आप लोग को बीच में दिखाया नहीं डाइरेक्ट मैंने साथ मिनिट तक इसे बनाई है साथ आश्मिज में बन जाती है कि इतना बढ़िया बनाए और यह गरम गरम चावल का साथ बहुत इस्वारिस होता है आप लोग को कैसा लगा यह रिस्पी अच्छा लगा तो को मेंस किजिएगा आज का वीडियो यह एल करती हूं बाई-बाई खीजब करती है चावल